अजीज दल्बाव तालबाद उमीद है आप सब बखैरो आफियत होंगे आज हम जमात हफ्तम में उर्दू की पहली मियाद का सबक नमबर दो पढ़ेंगे जिसका उन्वान ग्रामर है पसूसी मकासिद इस सबक की पढ़ाई के बाद कल्बा इसकाबिल हो जाएंगे कि वो मजमून नविसी के बारे में जान सकेंगे और मजमून तहरीर करने के अहम नकाद से भी रोशनास हो सकेंगे आज हम उर्दू क्रामर में मजमून करेंगे सबक का अगास एक मुक्तसिर तारुप से करते हैं हमारा आज का उम्वान है खुबे वतन वतन से मुहबब वतन इस कित्ते जमीन को कहते हैं जहां इनसान पैदा होता है खेलता है जवान होता है जहां इसके वालदेंग अजीजों अकारिप और दोस्त एहबाब बसते हैं इनसान जिस सर्जमीन पर नशनुमा पाता है इसमें बसने वाले लोगों से इसके दरो दिवार से और इसकी फिजाओं से इनसान को एक खास किसम की ज़जबाती वाबस्तगी हो जाती है जिसे खुब बेवतन कहते हैं खुदा करे के मेरी अर्से पाक पर उतरे वो फसले गुल जिसे अंदेशा जवाल ना हो तबक के अगास के लिए तरकार अशिया है पैंसिल, रबर, हाइलाइटर, नीला पैन, नीला मारकर और उर्दू की कापी सबसे पहले उर्दू की कापी खुलें और इंडेक्स लिखें कापी की अगले सफे पर आएं और सबक का सबकी इशारा बनाएं अगले सफे पर आएं दीन, तारीख और आज का काम लिखें उन्वान है मस्मून नविसी, मस्मून नविसी क्या है? मस्मून एक ऐसी तहरीर है जिसमें लिखने वाला किसी मुकररा मौज़ू पर अपनी मालूमात, तज़र्बात, ख्यालात और एहसा साथो जजबात का तह्रीरी इशार, तर्ती, तसलसुद और रवानी के साथ करता है खुबे वतन उन्वान पर दिये गए एहमन नकात की मदद से अब हम मस्मून लिखेंगे खुबे वतन की एहमन नकात है फित्री जजबा, वतन की एहमियत, पुर्बानी, वफादारी, वतन से लगाओ, तकाजाए इमान और हासिले कलाम अगले सब्बे पर आज का काम और उन्वान लिखें आईए, अब हम मजबून तहरीर करते हैं मेरे वतन की मटी बनी मेरी पहचान जहां रोशन सितारे, वो है मेरा पाकिस्तान बतन एक जनम भूमी का नाम है जिसकी जमीन, हवा और माहौल में इनसान पैदा होता है खेलता है, जवान होता है यही माबाप, भाई बेहन, रिष्टेदार और दोस यार इसके महरबानों मुश्विक, हमदर्दों गंबुसार, फैरंदेशों बही खवार मुझूद होते हैं इनसान को इन चीजों से इतना लगाव हो जाता है कि इनसे जुदा होते हुए मुस्तरिब और बेचैन हो जाता है वतन एक घर है जिससे इनसान की मुहबब एक फित्री अमर है यही मुहबब इनसान को दुश्मन के मुकाबले में लाकर खड़ा कर देती है यह इसकदर फित्री अमर है कि हैवानात तक अपने ठिकाने, बिल और कच्छार वगयरा से मुहबब करते हैं और इसकी मुहबब में जान तक लड़ा देना फित्री तकाजा समझते हैं अगले सफ़े पर भी आश्का काम और उन्वान लिखे खुबे वतन की आला अर्फा सूरच यह है कि वतन के साथ हमारी मुहबब इस वज़ा से हो कि इसमें एहले वतन बसते हैं यह ऐसे अफराद का घर है कि जिनके ज़जबाद, ख्यालाद, एहसासाद और अजाएं वही हैं जो हमारे हैं अगर इस ज़जबे को सही इखला की कत्रों पर अस्तवार किया जाए तो यह वाबस्तगी वतन की हदों को फान कर नोए इनसान की मुहबबत का रूप दोहार लेती है खुबे वतन का तकाज़ा यह है कि इनसान को अपने एहले वतन के दुख दर्द का सही एहसास हो उनकी खुशी और गमी में बराबर श्रीख हो अपने मालो दौलत और इल्मो हुनर से एहले वतन की खिद्मत करे कामीरे वतन में भर चड़कर हिसा ले अपने फ्राइजे मनसभी की अदाईगी में किसी किसम की गफलत और कोता ही ना करे सही मालो में हुबे वतन वो है जिसमें ध्यानतदारी, फर्स शनासी, हमदर्दी और कुर्बानी का जजबा मौजूद है आज का काम और उन्वान लिखी कोई भी शक्स जो वतन की मुहबद दिल में रखता है वो अपने वतन की खातिर जान देने से भी गुरेस नहीं करता वो अपनी जान का नजराना पेश करके अपने वतन और इसमें बसने वाले लोगों को सुर्परू कर देता है वो रास्ते में आने वाले बड़े बड़े पहार से टकराता है और बहाधरी से दुष्मन का मुकाबला करता है पाकिस्तानी होने के नाते हमारा फर्स है कि हम अपने वतन के साथ उख्लिस होकर अपने फराइस अंजाम दे अपने वतन से महबबत करें रह्मिर काफ्टों और मुश्किलात का मुकाबला करें हमें अगर वतन की खातित जान भी देना पड़े तो गुरेस ना करें अगले सफ़े पर भी आज का काम और उन्मान तहरीर करें काईद आजब का फर्मान है ने वतन से मुहब्बत करने वाली और वतन की कुर्बानी का जजबा रखने वाली कौमे तारीख के सफ़ात पर हमेशा वकार और इजब के साथ जगब आती है हम तो मिर्चाएंगी ऐ अर्से वतन तुमको जिन्दा रहना है क्यामत की सहर होने तक आज का काम जो आपके करने के लिए है मजमून, हुब्बे वतन, कापी पर लिखें और याद करें आज की अच्छी बात, दुनिया में कामयाबी चाहते हो तो माबाब की खिद्मत करो इस से मुराद ये है कि अगर आप एक कामयाब इनसान बनना चाहते हैं तो इसके लिए माबाब की खिद्मत को खुद पर लाजिम कर ले अगर तुम्हारे पास उन में से एक या दोनों बढ़ापे को पहुंच जाएं तो उन्हें उफ तक न कहो और मत जिड़को और उनसे इज़त के साथ बातचीत करो अमीद है आज के पढ़ाएगए सबक से आप मुस्तफीद हुए हैं शुक्रिया, अल्ला हाफिज झाल